चलिए बनाते हैं आज आलू गुंडा, जिसे हम आलू का पकोड़े भी बोलते हैं। तो सबसे पहले हम बनाने के लिए एक कढ़ाई ले लेंगे और कढ़ाई को गर्म होने देंगे। उसके बाद इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे। जब ऑयल गर्म हो जाए उसके बाद जीरा ले लेंगे आधे चम्मच और सरसों के दाने ले लेंगे और इसे चटकने देंगे। जब चटक जाए उसके बाद इसमें दो मिर्च ले लेंगे, काट के डाल देंगे। अब इसमें एक प्याज ले लेंगे और उसे भी बारीक काट के डाल देंगे। अब अच्छे से सौते कर लेंगे दो मिनट के लिए। देखिए अच्छे से पक चुका है। इसे हमें ज़्यादा टाइम तक पकाना नहीं है। तब ये इसमें matar डाल देंगे। अगर आपके पास matar नहीं है तो आप इसमें फल्ली दाना भी डाल सकते हैं और इसे पकाना नहीं है, बस हमें इसमें डाल के थोड़ा सा भुनना। अब इसमें हल्दी, मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर डाल देंगे और मीडियम को स्लो कर देंगे। धनिया पाउडर ले लिए हमने। अब इसे थोड़ी से चला लेंगे थोड़ी देर के लिए। अब स्वाद अनुसार इसमें नमक डाल देंगे हम और चला लेंगे। देखिए पक चुका है अच्छे से matar के दाने, प्याज वगैरह सब। तो इसमें ubala hua aalu को मसल के डाल देंगे। तीन से चार आलू है मीडियम साइज़ के, हमने उबाल के इसे अच्छे से मसल के इसमें भून लेंगे। थोड़ी देर के लिए पका लेंगे अच्छे से, सभी मसाले मिक्स हो जाएंगे अच्छे से तो उतार देंगे। अब इसमें पक चुका है मसाले, तो इसमें बारीक काट के धनिया डाल सकते हैं। देखिए मसाला रेडी हो गया है आलू का। तो अब इसे साइड में कर देते हैं ठंडा होने के लिए। तब तक हम besan ले लेते हैं। besan आप पतला वाला लीजिएगा क्योंकि हमें इसे पकौड़ा बनाना है इससे। तो देखिए इसमें नमक डाल देंगे, मिर्च पाउडर ले लेंगे आधी चम्मच, हल्दी पाउडर और थोड़ी सी धनिया। अब इसे अच्छे से मिला लेंगे। देखिए अच्छे से मिल चुका है। तब इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे, एक साथ नहीं घोलना है हमें। और इसमें थोड़ा सा और पानी डाल देते हैं।
इसका घोल हमें ना ज़्यादा गाढ़ा बनाना है ना ज़्यादा पतला, इसीलिए हमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते रहते रहना है और घोलते रहना है। एक साथ पानी डालेंगे तो ज़्यादा पतला हो सकता है, इसलिए हम थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका घोल बना लेंगे। पकौड़े बनाते हैं ना, वैसे ही घोल बनाना है। देखिए घोल रेडी हो गया है। तो चलिए इसे साइड में कर देते हैं और आलू का जो हम लोग मसाला बनाए थे उसको ले लेते हैं और इसे साइड में रख देते हैं। अब आलू के जो मसाले हैं उसको हाथ में ले लेंगे अच्छे से, छोटा छोटा टिक्कियाँ रेडी करेंगे इसकी। देखिए गोला गोल बना लिए हैं। अब इसको बीच से दबा देंगे। देखिए आलू की टिक्की जैसे बनाते हैं ना, वैसे ही बना लेंगे। सभी को इसी प्रकार से रेडी कर लेंगे। देखिए इस प्रकार से सभी रेडी हो चुका है आलू की टिक्कियाँ। तब हम ऑयल गर्म कर लिए हैं पहले से ही। तब इसमें आलू की टिक्की को besan के घोल में डिप करके तेल में डालते जाएंगे एक एक करके। एक एक करके डालते जाएंगे। देखिए डाल दिए हमने सभी। अब इसे धीरे धीरे पकाते हुए पलटते हुए पका लेंगे। मीडियम आंच में ही रखेंगे गैस को और पलटते हुए पकाएंगे। ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है। देखिए आलू गुंडा हमारा लगभग रेडी हो चुका है। तो चलिए निकाल लेते हैं एक बर्तन में और सर्व करने के लिए एक प्लेट में तैयार कर लिए हैं। देखिए और देखिए कितना अच्छा से बन चुका है, अच्छे से अंदर तक पक चुका है। धन्यवाद।